नमस्कार दोस्तों, एग्जामपुर परिवार में आप सभी का स्वागत है। बिहार पुलिस में नव नियुक्त जो पदाधिकारी एवं कर्मियों के प्रशिक्षण का दौर जो है शुरू हो चुका है। आपको बता दूं कि नए जो भी पुलिसकर्मी जो है शामिल हुए हैं, उनकी ट्रेनिंग जो है 27 नवंबर से शुरू होने वाला है। आपको बताते हैं कि पहले चरण में जो है 14 डीएसपी और तीन जो है पुलिसकर्मियों का प्रशिक्षण करवाया जाएगा। इनमें जो है आठ आपको चालक सिपाही होंगे और 2814 सिपाही शामिल है। पुलिस मुख्यालय के एडीजी आप लोग को देखने को मिलेंगे। जितेंद्र सिंह गंगवार ने इसकी जानकारी दिया था। आप लोगों को बता दूं कि नाथनगर में जो है आठ चालक सिपाहियों का बुनियादी प्रशिक्षण दिया जाएगा। इनमें आठ पुरुष आप लोग को, जबकि 10 महिला चालक सिपाही है, यानी कि महिलाएं भी जो है कहीं ना कहीं यहाँ पे बढ़ चढ़ के हिस्सा लिए हैं और पहली बार महिला चालक सिपाहियों को भी प्रशिक्षण दिया जा रहा है। यानी कि ये बिहार के लिए गौरव की बात है कि अब महिलाएं जो है कहीं ना कहीं चालक सिपाही के तौर पर काम करेंगे। यह बुनियादी प्रशिक्षण जो है 180 कार्य दिवस होगा, यानी कि इनका ट्रेनिंग जो पीरियड होगा वो आप लोग को 180 दिनों का, और 27 नवंबर से ही आप लोग को 2208 महिला और 606 पुरुष सिपाहियों का रिफ्रेशर कोर्स कराया जाएगा, यानी कि उनको नया नया कोर्स वगैरह उनको जो है ट्रेनिंग दिया जाएगा। आपको बता दूं कि पूरे भारतवर्ष में सबसे ज्यादा जो महिला पुलिसकर्मी है वो बिहार में ही देखने को मिलता है। और यह ऐसे पुरुष एवं महिला सिपाही हैं जो पिछले प्रशिक्षण के दौरान किसी विषय में अनुत्तीर्ण, देखो क्या होता है इनको समय समय पे जो है सब्जेक्ट वाइज जो है कहीं ना कहीं जो है प्रशिक्षण दिया जाता है। अगर कहीं पर अनुत्तीर्ण होता है तो उनको फिर से ट्रेनिंग दिया जाता है और इन सभी का जो है 105 कार्य दिवस का प्रशिक्षण मिलेगा। यानी कि जो आपका सिपाही वगैरह है, जो महिला हो पुरुष हो, उनको भी ट्रेनिंग देने की बात किया जा, जा रहा है। सत्ताईस नवंबर से शुरू हो जाएगा और चौदह डीएसपी को मिलेगा सेवाकालीन प्रशिक्षण। आपको बता दूं कि यहाँ पे बोला जा रहा है कि 27 नवंबर से ये भी शुरू होगा। इनमें छियालीसवें बैच के जो है दस और जबकि सैंतालीसवें बैच के चार पदाधिकारी शामिल हैं। और उन्होंने बताया कि पहले डीएसपी पदाधिकारियों के लिए सेवाकालीन प्रशिक्षण की व्यवस्था नहीं थी, मगर वर्ष 2020 में आदेश जारी करके सीधी नियुक्ति वाले जो भी डीएसपी अफसर है उनको जो है यहाँ पे अनिवार्य कर दिया है। इनमें सात से दस वर्ष की सेवा पूरी करने वाले पहला, जबकि चौदह से अठारह वर्ष तक सेवा पूर्ण होने पर दूसरा प्रशिक्षण दिया जाता है। और यह प्रशिक्षण आठ सप्ताह का होगा, जिसमें कानून के बारे में, पुलिसिंग व्यवस्था के बारे में, कैसे प्रबंधन करना है, अन्य महत्वपूर्ण विषय पर जो है विशेषज्ञों के द्वारा उनको ट्रेनिंग दिया जाता है। इसमें नाम भी दिया गया है जिनका है, जिनको ट्रेनिंग दिया जाना है। आपको बता दूं तीन दिसंबर को योगदान देने देंगे आठ आईपीएस बिहार कैडर के आठ ट्रेनी आईपीएस अधिकारी तीन दिसंबर को राजगीर के बिहार पुलिस अकादमी में योगदान देंगे, यानी कि वो अब यहाँ पे उनका जो है काम करेंगे। तो ये भी हमारे लिए बहुत अच्छा बात है। जिनमें जो है बिहार कैडर के ही मोहबुल्ला अंसारी, कोटा किरण कुमार तेलंगाना से हैं, तो हर कैडर से लोग यहाँ पे जुड़ेंगे, बहुत अच्छी बात रहेगा ये। तो अभी तक का महत्वपूर्ण अपडेट था कि नए पुलिसकर्मियों का ट्रेनिंग सत्ताईस नवंबर से शुरू हो जाएगा। तो ये था अभी तक का महत्वपूर्ण अपडेट। मैं उम्मीद करूंगा ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। इसी तरह के मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप लोग जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्ले स्टोर पर जाकर एग्जामपुर जो एप्लीकेशन है उसको भी डाउनलोड कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप लोग देखते रहिए एग्जामपुर। जय बिहार।